यार देखो, हमने लास्ट क्लास तक अपना सारा कंसेप्ट कर लिया था थर्मल एक्सपेंशन वाला। मैंने आपको लास्ट बताया था बायोमेटेलिक स्ट्रिप का, वहां तक तो कोई डाउट नहीं था ना? तो आ जाओ अब अपना नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं, दैट इज Heat Transfer. शायद से हमने ये भी स्टार्ट कर लिया था। आप मेरे को ये बता दो, Heat Transfer करने के कितने तरीके हैं? What are the methods to transfer the heat? बताओ भाई, किसी को कोई आइडिया नहीं। यार Heat Transfer करने के हमारे पास तीन तरीके हैं। एक फर्स्ट मेथड हमारा कहलाता है कंडक्शन, दूसरा मेथड हमारा क्या कहलाता है? दूसरा मेथड हमारा कहलाता है कन्वेक्शन, और तीसरा मेथड जिससे हम Heat Transfer कर सकते हैं, तीसरा मेथड क्या है हमारे पास? दैट इज रेडिएशन। तो सबसे पहले एक्सप्लेन करो कंडक्शन। कंडक्शन प्रोसेस में क्या होता है? तो यार याद रखो, कंडक्शन हमारा सॉलिड्स के लिए एप्लीकेबल है, और हमारा कंडक्शन में जो Heat Transfer करती है वो विद इन द सेम मीडियम करती है, within the same object, within the same medium. जैसे फॉर एग्जाम्पल यार मैंने क्या करा, मैंने ये कोई एक रॉड ली है और मैं रॉड का कोई एक एंड पार्ट हीट कर रहा हूं। ये हमारे पास एक कंडक्टिंग रॉड है, तो अगर मैं इसका एक एंड हीट कर रहा हूं तो हमें पता है ऑटोमेटिकली थोड़ी देर बाद ये Heat Transfer हो जाएगी और हमारा एंड बी भी हीट हो जाएगा। तो मैंने सिर्फ एंड ए हीट किया, ये Heat Transfer हुई within the same object same medium, और ये ट्रांसफर हो गई ऑब्जेक्ट बी की तरफ, एंड बी की तरफ। तो ये वाला मेथड हमारा क्या कहलाएगा? ये वाला मेथड हमारा कहलाएगा कंडक्शन। क्या सबको क्लियर हो रहा है first method conduction?
Yes sir.
Done. अब यार कंडक्शन में एक चीज याद रखना, कंडक्शन होता किसकी वजह से है? कंडक्शन बेसिकली हमारा मॉलिक्यूलर वाइब्रेशंस की वजह से होता है। मॉलिक्यूलर वाइब्रेशन से कैसे कि यार हमें पता है इस सॉलिड ऑब्जेक्ट्स में हमारे मॉलिक्यूल्स टाइटली पैक्ड होंगे, तो अगर मैं हीट सप्लाई कर रहा हूं तो मतलब मैं जो ये पहला वाला मॉलिक्यूल है इसको थोड़ा सा विगरसली वाइब्रेट करा रहा हूं। तो अगर ये मॉलिक्यूल हमारा वाइब्रेट करेगा तो ये वाइब्रेशन इस तरीके से पास ऑन करते जाएगा, क्योंकि ये सबके सब टाइटली पैक्ड है। तो इस तरीके से हमने वाइब्रेशन प्रोड्यूस करी एंड ए पे, और ये वाइब्रेशन ट्रांसफर हो गई है एंड बी तक। तो ये प्रोसेस हो गया हमारे कंडक्शन का। तो याद रखो कंडक्शन हमारा न्यूमेरिकल पार्ट है, तो थोड़ा सा ये कंडक्शन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। पहले कंडक्शन का चेक कर लो, फिर आता हूं कन्वेक्शन पे।
भैया डन डन डन,
Yes sir.
बढ़िया।
Yes sir.
आज सेकंड वाले पे कन्वेक्शन। यार कन्वेक्शन यूजुअली हमारा होता है विद इन दी फ्लूइड्स, और इसके अंदर क्यों होता है? कन्वेक्शन का बेसिकली कॉन्सेप्ट क्या है? कन्वेक्शन में यूजुअली हमारी डेंसिटी की लेयर्स बन जाती हैं, हमारे डेंसिटी की लेयर्स बन जाती हैं तो Heat Transfer होती है, और इसमें हम कहते हैं कि Heat Transfer हो रही है due to currents, heat currents. भैया कन्वेक्शन का कॉन्सेप्ट भी समझो, और ये पूरा का पूरा थ्योरेटिकल है, इस पे कोई न्यूमेरिकल्स नहीं है। यार कन्वेक्शन बिल्कुल सिंपल कि सपोज मैंने कहा कि ये मैंने एक कंटेनर लिया और इसके अंदर मैंने लिक्विड फिल कर दिया। अभी क्या होगा, लिक्विड का यूनिफॉर्मली टेम्परेचर सेम होगा, लेकिन अगर मैं इसको नीचे से हीट सप्लाई कर रहा हूं तो उस केस में क्या होगा भैया, ये हमारा गुड कंडक्टर ऑफ हीट है या बैड कंडक्टर ऑफ हीट है? फ्लूइड्स जनरली हमारे गुड कंडक्टर्स ऑफ हीट होते हैं या बैड कंडक्टर्स ऑफ हीट होते हैं?
Bad conductor.
Very good. Fluids generally हमारे बैड कंडक्टर्स ऑफ हीट होते हैं, जैसे for example air, air bad conductor of heat है। तो यार इसकी वजह से क्या होगा, हमारी जो सबसे नीचे वाली लेयर है, इस नीचे वाली लेयर ने हीट एब्जॉर्ब करी है, हीट एब्जॉर्ब करी है तो इसका टेम्परेचर क्या होने लग जाएगा, इस नीचे वाली लेयर का टेम्परेचर इंक्रीज होने लग जाएगा। और मैंने आपको कल की ही क्लास में बताया कि अगर हमारा टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है तो डेंसिटी पे क्या फर्क पड़ता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल या इनवर्सली प्रोपोर्शनल? टेम्परेचर और Density inversely proportional होते हैं, क्योंकि फाइनल डेंसिटी का फॉर्मूला होता है initial density into one minus gamma delta T.
Inverse.
तो यार हमें पता है कि ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, तो इसलिए जो ये हमारी नीचे वाली लेयर है इसका टेम्परेचर इंक्रीज कर गया लेकिन डेंसिटी डिक्रीज कर गई, तो ये हो गया लोअर डेंसिटी, हमारा लोअर डेंसिटी लेयर। लेकिन जो ऊपर वाली लेयर्स होंगी, सबसे सपोज मैंने सबसे ऊपर वाली लेयर कंसीडर करी है, यार सबसे ऊपर वाली लेयर तक Heat Transfer नहीं हो पाएगी क्योंकि ये बैड कंडक्टर है, तो इसका टेम्परेचर अभी कम होगा और इसकी डेंसिटी क्या होगी, ज्यादा होगी। तो इस वजह से क्या होगा, हमारी जो ये लो डेंसिटी वाली लेयर है ये low in light in weight हो गई है, तो ये ऊपर चली जाएगी, और जो हमारी ऊपर वाली लेयर है वो हैवी है, उसकी डेंसिटी ज्यादा है, तो ये नीचे वाली लेयर बिल्कुल नीचे की तरफ शिफ्ट हो जाएगी। यार चेक करो आपको कन्वेक्शन का कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा? मतलब एक तरीके का स्टैकिंग हो रहा है। स्टैकिंग का मतलब समझ रहे हो, एक के ऊपर एक लेयर, इस तरीके की स्टैकिंग हो रही है। तो आप खुद सोचो, जैसे कार्ड्स पत्ते होते हैं उसकी तरह, कि अगर मैं नीचे वाला कार्ड रिमूव कर रहा हूं तो हमारे बाकी कार्ड्स क्या कर जाएँगे, नीचे की तरफ शफल कर जाएँगे, फिर ऊपर, फिर नीचे कार्ड निकाला उसको ऊपर रखा, तो इस तरीके से हमारी ये शफलिंग चलती रहेगी। क्या सबको कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है ये वाला?
Yes.
Yes sir.
Yes sir.
डन। तो यार हमें दिख रहा है कि जैसे जैसे नीचे वाली लेयर जो हीट एब्जॉर्ब कर रही है, वो नीचे वाली लेयर का टेम्परेचर इंक्रीज होता रहेगा बार बार, डेंसिटी डिक्रीज होती रहेगी, तो बार बार नीचे वाली लेयर ऊपर जाएगी और ऊपर वाली लेयर नीचे आते जाएगी। तो इस तरीके से ये प्रोसेस चलता रहेगा, चलता रहेगा और एक पर्टिकुलर टाइम के बाद हमारा ये पूरा का पूरा लिक्विड का टेम्परेचर इंक्रीज कर जाएगा, पूरा का पूरा लिक्विड वो मतलब हीट अप हो जाएगा। तो इस फिनोमिनन को हम कह रहे हैं कन्वेक्शन। और कन्वेक्शन क्यों हो रहा है? क्योंकि हमारी जो ये वाटर की लेयर्स हैं वो शफल होती जा रही हैं। तो जो ये वाटर की लेयर शफल होती जा रही है इनको हम कहते हैं करंट्स। तो भैया हमने कह दिया कि कन्वेक्शन के अंदर जो Heat Transfer हो रही है वो ड्यू टू the currents हो रही है, कि लोअर करंट वाली ऊपर जा रही है, हाई करंट वाली नीचे आ रही है। चेक कर लो कन्वेक्शन क्लियर है तो टिक मार दूँ इस पे।
Yes sir.
Done. तो याद रखना convection is applicable for generally fluids के लिए, मतलब जो बैड कंडक्टर ऑफ हीट है। अब सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आ गया रेडिएशन। रेडिएशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। रेडिएशन में क्या हो रहा है भाई? रेडिएशन का कॉन्सेप्ट बिल्कुल सिंपल है कि रेडिएशन हमारा हर एक ऑब्जेक्ट के लिए एप्लीकेबल है, चाहे सॉलिड हो, चाहे लिक्विड हो, चाहे कुछ भी हो। रेडिएशन हमारा हर एक ऑब्जेक्ट के लिए एप्लीकेबल है, लेकिन बस कंडीशन क्या है कि उस ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर क्या होना चाहिए, जीरो केल्विन से ज्यादा होना चाहिए। जैसे अगर मैं कोई भी एक ऑब्जेक्ट ले रहा हूं, ये मैंने कोई भी एक ऑब्जेक्ट ले लिया, हमें पता है कोई भी एक ऑब्जेक्ट अगर मैं ले रहा हूं तो डेफिनेटली इसका टेम्परेचर जीरो केल्विन से ज्यादा ही होगा। ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि किसी बॉडी का टेम्परेचर जीरो केल्विन हो जाए, क्योंकि अगर किसी भी बॉडी का टेम्परेचर जीरो केल्विन हो गया तो उसकी मॉलिक्यूलर मूवमेंट क्या हो जाएगी? मैंने आपको बताया हुआ ये वाला कॉन्सेप्ट।
अंग्रेजी।
बिल्कुल मॉलिक्यूलर मूवमेंट बिल्कुल रुक जाएगी। और अगर मॉलिक्यूलर मूवमेंट रुक गई है तो टेम्परेचर जीरो पे प्रेशर कितना हो जाएगा? जीरो।
ज़ीरो।
वॉल्यूम कितना हो जाएगा? वो भी जीरो हो जाएगा।
ज़ीरो।
तो यार अगर किसी भी बॉडी को कंसीडर कर रहा हूं, जैसे फॉर एग्जांपल मेरे हाथ में ये फोन है, तो डेफिनेटली इसका टेम्परेचर जीरो केल्विन से ज्यादा है। तो अगर किसी भी बॉडी का टेम्परेचर जीरो केल्विन से ज्यादा है तो ये हमेशा कुछ ना कुछ हीट एनर्जी लूज करेगा, कुछ ना कुछ हीट एनर्जी लूज करेगा सराउंडिंग को in a form of waves. तो ये जो हमारा हीट एनर्जी को लूज कर रहा है in a form of waves, ये वाला फिनोमिनन हमारा क्या कहलाएगा? ये वाला फिनोमिनन हमारा रेडिएशन कहलाएगा। तो अगर आप एक चीज देखो, हमारे कंडक्शन को मीडियम चाहिए, within the same medium travel होगा, हमारे कन्वेक्शन को भी मीडियम चाहिए, लेकिन रेडिएशन अकेला एक ऐसा प्रोसेस है जो विदाउट मीडियम भी हीट एनर्जी को फ्लो करा सकता है, हीट एनर्जी को ट्रांसफर करा सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल सन, सन से हीट एनर्जी अर्थ तक आ रही है, बीच में वैक्यूम है, लेकिन फिर भी सन से हीट एनर्जी अर्थ तक कैसे पहुँच रही है? Because सन का टेम्परेचर जीरो केल्विन से ज्यादा है, तो वो हीट एनर्जी वेव्स के फॉर्म में रेडिएट आउट कर रहा है और वो अर्थ तक पहुँच पा रही है। तो it does not require any medium.
Does not require any medium. Since इसको कोई मीडियम नहीं चाहिए तो याद रखना ये हमारी हीटिंग का सबसे फास्टेस्ट प्रोसेस है। सबसे ज्यादा हीट किससे ट्रेवल ट्रांसफर की जा सकती है, फ्लो कराई जा सकती है, रेडिएशन के थ्रू फ्लो करा जा सकती है। चेक कर लो, अब ये तीनों कॉन्सेप्ट क्लियर है। अब एक एक करके इन पे प्रॉपर डिटेलिंग और न्यूमेरिकल पार्ट करेंगे। कन्वेक्शन हमें नहीं करना, कन्वेक्शन पूरा थ्योरेटिकल था। स्टार्ट करेंगे कंडक्शन से।
Done sir.
Done, चलो बहुत बढ़िया। तो ये सब मैं इरेज कर रहा हूँ, ये सब मैंने आपको समझाने के लिए किया था, ये कुछ नोट डाउन नहीं करना है। तो आ जाओ, हेडिंग लिख लो conduction and let's start. Conduction. यार देखो कंडक्शन आप सबसे पहले तो इस तरीके से समझो कि ये मैंने एक रॉड ली है और मैंने क्या किया, रॉड को अलग-अलग सेगमेंट्स में डिवाइड कर दिया। सपोज मैंने रॉड को इस तरीके से चार सेगमेंट्स में डिवाइड कर दिया, segment A, segment B, segment C and segment D. यार मैं हीट सप्लाई जो कर रहा हूं वो मैं नीचे सेगमेंट ए से कर रहा हूं, तो सेगमेंट ए से ये हीट क्या कर रहा है, सेगमेंट ए से ये हीट एब्जॉर्ब कर रहा है। अब यार ध्यान दो, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट कंफ्यूजिंग लग सकता है। यार याद रखो, अगर मैं इस ऑब्जेक्ट को हीट सप्लाई कर रहा हूं तो ये हीट अलग-अलग पार्ट्स में यूटिलाइज होगी। कौन-कौन से अलग-अलग पार्ट्स में यूटिलाइज होगी? कुछ हीट तो ये क्या कर लेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा। तो अगर ये कुछ part of the heat absorb कर रहा है तो इस बॉडी के टेम्परेचर पे क्या फर्क पड़ेगा?
इंक्रीज हो जाएगा।
वेरी गुड, इस बॉडी का टेम्परेचर इंक्रीज कर जाएगा।
Increase
साथ ही साथ ये बॉडी हमारी दूसरी बॉडी के साथ कांटेक्ट में है। जैसे आपने इलेक्ट्रोस्टैटिक में पढ़ा होगा कि अगर मैं दो कंडक्टर्स को कांटेक्ट में ले आता हूं तो चार्जेस क्या करने लग जाते हैं, ट्रांसफर करने लग जाते हैं। तो ऐसे इधर होगा कि यार अगर मैं दो बॉडी को कांटेक्ट में लेके आ रहा हूं, एक का टेम्परेचर ज्यादा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसकी हीट सप्लाई हो रही है, तो इसका टेम्परेचर ज्यादा और एडजेसेंट जो इसके साथ वाला सेगमेंट होगा इसका टेम्परेचर कम होगा। तो मुझे पता है हीट हमेशा कहां से फ्लो करती है, from high temperature to low temperature.
और
तो ये कुछ पार्ट ऑफ the heat क्या कर देगा, ये कुछ part of the heat pass on कर देगा। क्या ये चीज समझ में आ रही है?
Yes sir.
Yes sir.
तो कुछ पार्ट ऑफ the heat ये क्या कर रहा है भैया, ट्रांसमिट एक तरीके से पास ऑन कर रहा है, ट्रांसमिट कर रहा है। वेयर एज एक और चीज क्या करेगा, थर्ड फिनोमिनन, कि अगर इसके पास हीट है, इसका टेम्परेचर जीरो केल्विन से ज्यादा हो गया तो कुछ पार्ट ये हीट रेडिएट आउट भी करेगा, कुछ पार्ट ऑफ the heat ये रेडिएट आउट करेगा। लेकिन हम फिलहाल कंडक्शन पढ़ रहे हैं, हम फिलहाल कंडक्शन पढ़ रहे हैं, तो कंडक्शन के अंदर हम रेडिएशन को क्या करेंगे, हम रेडिएशन को ऑलमोस्ट निग्लेक्ट करके चलेंगे। अगर मैंने रेडिएशन को निग्लेक्ट कर दिया तो मेरे को बताओ अब सिर्फ कौन से दो फिनोमिनन बचे?
एब्जॉर्प्शन और transmission.
Absorption and transmission. तो हमने क्या कहा कि भैया ये कुछ पार्ट हीट एब्जॉर्ब कर लेगा और कुछ पार्ट इसका इस तरीके से ट्रांसफर करेगा। फिर बी वाला भी यही करेगा, कुछ पार्ट इसका एब्जॉर्ब कर लेगा और कुछ पार्ट साथ वाले को ट्रांसफर कर देगा। सी वाला भी यही करेगा, कुछ part of the heat absorb और इस तरीके से ट्रांसफर करता है। तो इस तरीके से हमारी हीट एक एंड से दूसरे एंड तक ट्रांसफर होती हुई चली गई, ट्रांसफर होती हुई चली गई। तो ये मैंने अज्यूम कर लिया ये एंड हॉट है, ये एंड कोल्ड है, तो हमारी हीट हॉट एंड से लेके कोल्ड एंड तक ट्रांसफर कर गई है। चेक करो इस कॉन्सेप्ट में कोई दिक्कत?
No sir.
Done. अब यार एक चीज याद रखो, इस बॉडी का जो सेगमेंट ए है या सेगमेंट बी है, इसका जो टेम्परेचर होगा ये डिसाइड कौन करेगा? ये डिसाइड करेगा रेट, कि रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन ज्यादा है या रेट ऑफ ट्रांसमिशन ज्यादा है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं कह रहा हूं कि rate of absorption, rate of absorption मेरा ज्यादा है in comparison to rate of transmission. मतलब यार कि ये हीट है ना ज्यादा रेट से एब्जॉर्ब कर रहा है और कम रेट से ट्रांसफर कर रहा है, तो इस केस में हमारी बॉडी का टेम्परेचर क्या कर जाएगा? इंक्रीज करेगा। लेकिन अगर मैं ये कह दूं कि रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन, भैया ये एब्जॉर्ब कम कर रहा है और ट्रांसमिट पास ऑन ज्यादा कर रहा है, तो इस केस में मेरे बॉडी के टेम्परेचर पे क्या फर्क पड़ेगा? टेम्परेचर डिक्रीज कर जाएगा। क्या ये कॉन्सेप्ट भी क्लियर हुआ?
Yes sir.
Done. तो मेरे को बताओ ये जो मेरा सेगमेंट ए है ये कंटिन्यूअसली है ना हीट एब्जॉर्ब करे जा रहा है, तो इसका टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा या इसका टेम्परेचर चेंज होता रहेगा? मैं इसको कंटिन्यूअसली हीट सप्लाई करते जा रहा हूं ए को, तो इसका टेम्परेचर कांस्टेंट होगा या चेंज होता रहेगा टाइम के रिस्पेक्ट में?
Change.
very good.
Sir change होता रहेगा।
तो भैया हमारा DT temperature with respect to time कुछ ना कुछ वैल्यू आएगी और ये पॉजिटिव आएगी। सिमिलरली टेम्परेचर बी का भी चेंज होता रहेगा, टेम्परेचर सी का भी चेंज होता रहेगा और टेम्परेचर डी का भी टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज होता रहेगा। तो अब ध्यान दो भैया, ध्यान देना क्या है, जब भी हमारे हर एक सेगमेंट का temperature with respect to time change हो रहा होगा तो इस केस में हम इसको कहेंगे, इस कंडीशन को हम कहेंगे variable state. Variable state, variable state का मतलब है कि हर एक सेगमेंट का temperature with respect to time change होते जा रहा है। लेकिन अगर मैं अज्यूम कर लूं कि भैया हमारे पास टेम्परेचर हर एक सेगमेंट का अलग-अलग जरूर है लेकिन वो कांस्टेंट है, वो चेंज नहीं हो रहा। जैसे एग्जाम्पल मैंने कहा ये मेरे पास रॉड है, मैंने यहाँ पे टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस मेंटेन किया और यहाँ पे सपोज 75 डिग्री सेल्सियस है, यहाँ पे 50 डिग्री सेल्सियस है, यहाँ पे सपोज 25 डिग्री सेल्सियस है, इस तरीके से। तो अब ये टेम्परेचर है ना कांस्टेंट है, हीट कंटिन्यूअसली सप्लाई हो रही है, लेकिन अब क्या हो रहा है, हमारे एब्जॉर्प्शन का रेट और पास ऑन का रेट एग्जैक्टली सेम है।
एब्जॉर्प्शन का रेट और पास ऑन का रेट एग्जैक्टली सेम है। तो इस केस में हमारी बॉडी का जो टेम्परेचर होगा वो क्या बन जाएगा? हर एक पार्ट का टेम्परेचर कांस्टेंट बन जाएगा। हंड्रेड है तो फिक्स है, सेवेंटी फाइव है तो फिक्स है, हर एक सेगमेंट का अलग जरूर है लेकिन कांस्टेंट है। तो इस वाली कंडीशन को हम क्या कहेंगे? इस वाली कंडीशन को हम कहेंगे स्टेडी स्टेट कंडीशन। चेक करो क्लियर हो गया या नहीं?
Yes sir.
Done.
Sir अगर ट्रांसमिट करते जाएँगे तो लास्ट वाले का तो बढ़ेगा।
लास्ट वाले का टेम्परेचर बढ़ेगा लेकिन एक बार बढ़ के फिर वो कांस्टेंट आ जाएगा, ये हमने अज्यूम किया।
Okay sir.
जैसे काव्य आपने ये कहा ना, बिल्कुल एक बात मैं कह रहा हूँ कि सपोज ये पहले जीरो डिग्री सेल्सियस पे था, इसको हीट मिलती रही तो इसका टेम्परेचर इंक्रीज करके सपोज टेन डिग्री सेल्सियस हो गया, लेकिन अब मैं कह रहा हूँ टेन डिग्री सेल्सियस इंक्रीज होकर इसका फिक्स हो गया, चेंज नहीं हो रहा इस तरीके से। तो इसलिए अगर टेम्परेचर हर एक सेगमेंट का कांस्टेंट आ जाए तो उस वाली कंडीशन को हम क्या कहेंगे? स्टेडी स्टेट कंडीशन कहेंगे। डन। अब याद रखो बहुत क्लियर कट चीजें हैं कि अगर मेरे पास वेरिएबल स्टेट वाली कंडीशन आती है तो इस केस में आपको कैलकुलस का यूज करना है, मतलब इंटीग्रेशन वगैरह कॉन्सेप्ट यूज करना है। ये तो मैं आपको शायद से कितने सारे चैप्टर्स में बता भी चुका हूँ। जब भी चीजें नॉन यूनिफॉर्म होती हैं या वेरिएबल होती हैं तो हम अपना कैलकुलस वाला यूज करते हैं, और अगर चीजें स्टेडी स्टेट या यूनिफॉर्म होती है तो हमारे पास डायरेक्टली एक फॉर्मूला होता है और हम उससे कैलकुलेट करते हैं। इसमें फिर हमें कैलकुलस अप्लाई नहीं करना होता। भैया इतनी तो चीजें क्लियर होंगी?
Yes.
Yes sir.
चलो डन। तो यहाँ तक अगर नोट डाउन हो गया तो बता दो, फिर मैं आपको उस पर लेके जाता हूँ नेक्स्ट फॉर्मूले वाले पार्ट पे, न्यूमेरिकल वाले पार्ट पे।
Done sir.
Done. चलो तो देखो कंडक्शन के लिए हमने क्या लिया। कंडक्शन के लिए मैंने सपोज एक क्यूब ले लिया, मैंने कहा ये हमारे पास एक क्यूब है और क्यूब के दो जो एंड्स हैं, जो दो फेसेस हैं, उनको मैंने अलग-अलग टेम्परेचर पे मेंटेन किया है। जैसे एग्जांपल दे रहा हूं मैं कि ये मेरे हाथ में एक क्यूबॉइडल स्ट्रक्चर है, इसके दो फेसेस हैं, ये वाला साइड फेस वन और ये वाला साइड फेस टू। इस वाले फेस को मैंने ज्यादा टेम्परेचर पे लिया और इस वाले फेस को मैं क्या ले रहा हूं, कम टेम्परेचर पे ले रहा हूं। तो इसलिए हम इसको क्या इंडिकेट कर देंगे, यहाँ पे मैं टेम्परेचर ले लेता हूँ टी वन हायर टेम्परेचर, और इस वाले फेस को मैं ले लेता हूँ टी टू लोअर टेम्परेचर। तो मुझे पता है हीट कौन सी डायरेक्शन में फ्लो करेगी, हीट फ्लो करेगी हमारी भैया from high temperature to low temperature. आप मेरे को बताओ जो ये हीट है, लॉजिकल सोचो किस किस फैक्टर्स पर डिपेंड करेगी।
Nature of substance.
भाई वेरी गुड, ये डिपेंड करेगी नेचर ऑफ सब्सटेंस पे। तो नेचर को ऐसा करेंगे सबसे लास्ट में कंसीडर करेंगे। और कुछ सोचो।
यार सबसे पहले क्या कह सकता हूं, ये टाइम पे डिपेंड करेगी। जितना ज्यादा टाइम आप दोगे उतनी देर के लिए Heat Transfer करेगी, और जितनी देर के लिए Heat Transfer करेगी उतना ज्यादा हमारा टेम्परेचर मेंटेन होता रहेगा और हीट ज्यादा ट्रांसफर करेगी। क्या चीजें क्लियर है?
Yes.
उसके बाद ये हमारा डिपेंड करेगी टेम्परेचर डिफरेंस पे। ये तो बहुत लॉजिकल है, जितना ज्यादा टेम्परेचर डिफरेंस होगा उतनी ज्यादा हीट को फ्लो करना पड़ेगा ताकि टेम्परेचर एक इक्विलिब्रियम टेम्परेचर मेंटेन हो जाए। फिर तीसरा, बिल्कुल हेमंत आपने सही कहा, तीसरा फैक्टर होगा हमारा एरिया। एरिया कि भैया ये एरिया पे डिपेंड करेगी। और एक लास्ट फैक्टर कि भैया ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू थिकनेस होगी, लेंथ। क्यों? क्योंकि जितनी ज्यादा लेंथ के लिए हीट को ट्रांसफर करना है, मतलब उतने ज्यादा मॉलिक्यूल्स को वाइब्रेट कराना है, तो मतलब हीट हमारी इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगी, क्योंकि बीच में कहीं ना कहीं एनर्जी लॉस होते जाएंगे तो उतनी ज्यादा हीट मेरी ट्रांसफर नहीं हो पाएगी हायर एंड पे। जैसे आपने बहुत एक प्रैक्टिकल सोचा होगा, अगर मैं एक छोटी रॉड ले रहा हूं और उसको हीट कर रहा हूं तो दूसरा एंड जल्दी गर्म हो जाएगा, लेकिन अगर मैं कोई बहुत बड़ी रॉड ले रहा हूं तो उस केस में Heat Transfer होने में बहुत टाइम लगेगा, क्योंकि उतने ज्यादा मॉलिक्यूल्स को वाइब्रेट कराना है और मॉलिक्यूल्स वाइब्रेशन के टाइम पे कुछ ना कुछ एनर्जी लूज आउट करेंगे। तो इन सबको क्लब कर दो तो आपके पास फाइनल फॉर्मूला आएगा हमारे पास भैया, final formula A temperature difference into time divided by X, और जैसे अभी कहा नेचर ऑफ मटेरियल, तो उसको हमने एक कांस्टेंट में कंसीडर कर दिया और ये कांस्टेंट होगा हमारा कोफिशिएंट ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी। चलो थोड़ा सा जल्दी चेक करो और बताओ क्लियर है यहां तक की चीजें?
Yes sir.
डन। तो याद रखना ये मैंने क्या निकाला है, ये मैंने हीट एनर्जी निकाली है कि कितनी हीट एनर्जी हमारी लोअर, अ, हॉट एंड से कोल्ड एंड तक फ्लो करेगी। अब मुझे बताओ एनर्जी पर यूनिट टाइम क्या होता है? भाई किसी ने कुछ नहीं बोला। Energy per unit time,
power.
Very good. Energy per unit time power होता है, और इस पावर को हम क्या कहेंगे? इस पावर को हमने नाम दे दिया हीट करंट। हीट करंट जिसको हम डिनोट करेंगे एच से, तो एच का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? Q by T. Q by T तो मतलब फॉर्मूला हो गया K A delta T divided by X. Time का टर्म कट जाएगा। यहां तक नोट डाउन करो, फिर आगे की चीज समझाऊंगा। चलो यहां तक नोट डाउन करो।
Done sir.
डन, बढ़ू आगे। चलो तो यार अब क्या करो ना, आप सबने इलेक्ट्रिसिटी पढ़ रखा है तो थोड़ा सा इलेक्ट्रिसिटी से रिलेट करके चलेंगे। बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है। भैया मेरे को ओम्स लॉ बताओ, ओम्स लॉ क्या था? What is the formula for Ohm's law?
V equal to I R.
Very good Ajay, V equals to I R. मतलब ओम्स लॉ ने क्या कहा कि हमारे पास कुछ ना कुछ पोटेंशियल डिफरेंस आएगा और इस पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से करंट फ्लो करेगा। आई रिपीट, हमारे पास कुछ ना कुछ पोटेंशियल डिफरेंस होगा तो उसकी वजह से करंट फ्लो करेगा। पोटेंशियल डिफरेंस नहीं है तो करंट फ्लो नहीं करेगा। लेकिन जब भी करंट फ्लो करेगा तो उसको कोई ना कोई एक दिक्कत आएगी और ये दिक्कत एक कांस्टेंट होगा और इस कांस्टेंट का नाम क्या है? रेजिस्टेंस।
रेजिस्टेंस।
तो इधर भी है ना वो ही चीज करके चलो। मुझे बताओ heat current, heat current flow कर रहा है, एच हो गया हीट करंट, जैसे आई करंट होता है तो इधर हीट करंट है, लेकिन हीट करंट किसकी वजह से फ्लो करेगा भैया? हीट किसकी वजह से फ्लो करती है? वेरी गुड। तो इधर वी की जगह मैं क्या लिखूंगा? डेल्टा टी। भैया मेरा ये डेल्टा टी से रिप्लेस होगा पोटेंशियल डिफरेंस की जगह, टेम्परेचर डिफरेंस, आई की जगह एच। तो जो भी रिमेनिंग टर्म बचा वो रिमेनिंग टर्म आपको किसकी वैल्यू देगा? वो आपको थर्मल रेजिस्टेंस की वैल्यू देगा। तो आपके पास ये जो हीट करंट का फॉर्मूला आया है, डेल्टा टी और एच को एक साइड ले जाओ, डेल्टा टी और एच को एक साइड ले जाओ, तो आपको किसकी वैल्यू मिलेगी? थर्मल रेजिस्टेंस की वैल्यू मिलेगी। तो आप मेरे को कैलकुलेट करके बताओ what is the value of thermal resistance. चलो, what is the value of thermal resistance?
X upon K A.
Very good. तो अगर आप थर्मल रेजिस्टेंस कैलकुलेट करो तो मतलब delta T by H, H इधर आ गया, बाकी सब टर्म्स को उधर ले जाओ, तो हमारे पास फॉर्मूला आ गया x divided by K A. अब देखो ये के क्या है? ये के कंडक्टिविटी है, थर्मल कंडक्टिविटी। क्या आपको इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस का फॉर्मूला पता था? याद होगा आपको इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है?
Rho L by.
Rho L by A.
Two L Y.
Rho का मतलब होता है रेजिस्टिविटी और रेजिस्टिविटी का रेसिप्रोकल क्या होता है? कंडक्टिविटी। तो L divided by conductivity into area.
Conductivity.
तो आप देखो इधर भी सारे टर्म सेम आ रहे हैं। इधर एक्स क्या थी? क्यूब की लेंथ थी, तो इधर एल क्या है? लेंथ। इधर के कंडक्टिविटी थी, इधर सिग्मा क्या है? कंडक्टिविटी। इधर ए एरिया था तो इधर भी क्या है? ए एरिया है। तो अगर आप देखो हमारा थर्मल रेजिस्टेंस एग्जैक्टली किसकी तरह बिहेव कर रहा है? इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस की तरह बिहेव कर रहा है, बिल्कुल सेम फॉर्मूला चल रहा है। सिंस हमारा thermal resistance exactly electrical resistance की तरह बिहेव कर रहा है, तो हमने जैसे इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस कैलकुलेट करते हैं सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन के लिए, तो इधर भी हम वही करेंगे। हम इधर थर्मल रेजिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे series combination and parallel combination के लिए। तो उसको कैलकुलेट करने से पहले आप यहां तक नोट डाउन कर लो।
Done sir.
Done, very good Vaishali. तो आओ भैया कैलकुलेट करते हैं series combination and parallel combination. याद रखो हमारा टारगेट क्या है, हमारा टारगेट है कि हम इक्विवेलेंट थर्मल कंडक्टिविटी निकालना चाहते हैं, इक्विवेलेंट थर्मल कंडक्टिविटी। तो समझो भावनाओं को, सबसे सिंपलेस्ट केस लेंगे हम, सबसे सिंपलेस्ट केस। भैया मैंने ये दो रॉड्स लिए हैं और इन दो रॉड्स को एक एंड से कनेक्ट कर दिया, तो ये हमारे पास हो गया सीरीज कनेक्शन। इसकी थर्मल कंडक्टिविटी के वन, इसकी थर्मल कंडक्टिविटी के टू, मैं फटाफट लिखते जा रहा हूं, इसकी लेंथ एल वन, इसकी लेंथ एल टू, इसका एरिया ए वन, इसका एरिया ए टू। मैंने बोला सिंपलेस्ट केस हम क्या लेंगे, सिंपलेस्ट केस ये लेंगे कि दोनों की लेंथ सेम है और दोनों का एरिया भी सेम है। तो आओ फॉर्मूला लिखना शुरू करते हैं। मेरे को बताओ सीरीज के लिए फॉर्मूला क्या लिखूं, आर इक्विवेलेंट कितना आएगा,
R one plus R two.
R one plus R two, तो सारी वैल्यूज को रिप्लेस कर दो। इक्विवेलेंट थर्मल रेजिस्टेंस, तो ये हो जाएगा X equivalent divided by K equivalent into area equivalent equals to R one की जगह हो जाएगा X one by K one into A one plus X two divided by K two into A two. X equivalent मतलब टोटल लेंथ, मेरे को बताओ इस रॉड की टोटल लेंथ कितनी हो जाएगी जब मैंने ज्वाइन किया, टू एल, क्योंकि दोनों की लेंथ सेम थी, L plus L two L. Thermal conductivity equivalent मेरे को निकालनी है, टोटल एरिया कितना हो जाएगा,
A.
Very good, area तो ए ही रहेगा भैया, एरिया में थोड़ी कोई चेंजेस हुए हैं। इक्वल्स टू एक्स वन की जगह एल, के वन की जगह के वन ही, area A plus X two की जगह L divided by K two और एरिया ए। चेक करो क्या क्या कॉमन लेके आप कैंसिल कर सकते हो। भैया लेंथ एंड एरिया कॉमन लेके कैंसिल कर दिया, तो आप कैलकुलेट करके बताओ इक्विवेलेंट थर्मल कंडक्टिविटी कितनी आ रही है। तो अगर आप चेक करोगे सॉल्व करके इक्विवेलेंट थर्मल कंडक्टिविटी आएगी twice of K one K two divided by K one plus K two. Check करो इसमें कोई डाउट ना हो एंड नोट डाउन करो। याद रखो भले ही मैंने ये सिंपलेस्ट केस लिया, लेकिन जरूरी नहीं आपके एग्जाम में सिंपलेस्ट केस आए, तो उसके अकॉर्डिंग अपने स्टेप्स को चेंज कर लेना, लेकिन मोस्टली, मोस्टली आपके ये सिंपलेस्ट केस ही मिलेगा।
Done sir.
Done. चलो यार मैं थोड़ा फास्ट चल रहा हूं ताकि टॉपिक जल्दी कंप्लीट हो जाए। अगर किसी को लग रहा है ज्यादा फास्ट चल रहा है तो मेरे को बता देना भैया, हम वहीं पे जहां पे भी डाउट होगा रुक जाएंगे। चलो let's proceed.
भैया सेकंड वाला है हमारा पैरेलल कनेक्शन। पैरेलल कनेक्शन के लिए भी वही करना है, सबसे सिंपलेस्ट केस लेके चलना है। तो सबसे सिंपलेस्ट केस में मैंने क्या लेके चला कि भैया दोनों की लेंथ सेम है और दोनों का एरिया सेम है, लेकिन बस मैंने इन दोनों को एंड टू एंड ज्वाइन किया है अब की बार, लेंथ सेम एरिया सेम। ये हो गया हमारे पास पैरेलल कनेक्शन। तो आपको फॉर्मूला पता है पैरेलल के लिए यूज किया जाता है one by R equivalent is equals to one by R one plus one by R two. Value substitute करना शुरू कर दो तो ये हो जाएगा मेरे पास के इक्विवेलेंट। अब मेरे को बताओ एरिया इक्विवेलेंट कितना आएगा?
Two A.
Two A.
Very good, total area two A, लेकिन अब की बार लेंथ इक्विवेलेंट एल ही रहेगी। वन बाय आर वन की value, one by R one की value K one A divided by L, R two की value K two A divided by L. फिर से चेक करो क्या कॉमन आके कट रहा है, L L A A common आके कट गया, तो इस बार आपके पास सबसे सिंपलेस्ट आंसर आ रहा है K one plus K two divided by two. खटाक, खत्म किस्सा,
Done sir.
डन। एक बार पूरा चेक कर लो। थर्मल कंडक्टिविटी का हमारा जो कॉन्सेप्ट है, कॉन्सेप्ट सारा खत्म हो गया, अब इस पे न्यूमेरिकल करने हैं।
Done sir.
डन। चलो तो आ जाओ सिंपल न्यूमेरिकल से स्टार्ट करते हैं और फिर एक एक करके इसका लेवल बढ़ाते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन, ये सारे क्वेश्चन अब जो मैं करा रहा हूँ ना, तीन क्वेश्चन करीब कराऊँगा, तीन से चार क्वेश्चन, ये सारे आपके प्रीवियस ईयर एडवांस से क्वेश्चन है, लेकिन ऐसा नहीं है कि एडवांस है तो डिफिकल्टी होगा, इजी है यार। इधर हमारे पास ये तीन रॉड्स हैं, तीनों रॉड्स आइडेंटिकल रॉड्स हैं। आइडेंटिकल रॉड्स का मतलब क्या है कि मतलब इनकी फिजिकल डायमेंशन सेम होंगे, तो मतलब लेंथ एंड एरिया तीनों का सेम है।
लेंथ सेम है, एरिया भी सेम।
क्वेश्चन ने कहा कि भैया इनका मटेरियल भी सेम है, अगर मटेरियल सेम है तो मतलब इन सबके थर्मल कंडक्टिविटी भी सेम होगी, क्योंकि थर्मल कंडक्टिविटी मटेरियल पे डिपेंड करती है। भैया यहाँ पे टेम्परेचर हमने मेंटेन किया 90 डिग्री सेल्सियस, यहाँ पे भी टेम्परेचर मेंटेन किया 90 डिग्री सेल्सियस। सपोज ये एंड ए ले लो, ये एंड बी ले लो और ये एंड सी ले लो, और ये है जंक्शन पॉइंट। क्वेश्चन क्या कह रहा है? Find the temperature at the junction point. Temperature at junction point ये हमें कैलकुलेट करना है। भैया हमें ऑप्शंस गिवन है। First option is 45 degree Celsius, option B is 50 degree Celsius, option C is, ये हो गया हमारे पास कि, उम, 60 degree Celsius, and last option ले लो आप 75 डिग्री सेल्सियस। चलो।
पहला क्वेश्चन मैं सॉल्व करा रहा हूं, बस आप चेक करो कि आपको क्वेश्चन समझ में आया। कोई नहीं बोला, चलो डन।
Yes sir.
मेरे को एक चीज बताओ, इधर करंट मैंने फ्लो कराया थ्री एम्पियर्स, इधर करंट फ्लो कराया मैंने सपोज सेवन एम्पियर्स, तो आप मेरे को बताओ इस वाली वायर में करंट कितना फ्लो करेगा?
Ten.
Ten ampere.
Ten.
ऐसा क्यों?
Kirchhoff's current law.
Kirchhoff's current law मतलब कंजर्वेशन ऑफ चार्ज, कि जितना करंट हमारा जंक्शन पे एंटर करेगा, तो हमारा जंक्शन पे कितना एंटर कर रहा है, थ्री और सेवन, तो उतना ही एग्जिट आउट भी करेगा। तो टेन एंटर कर रहा है तो टेन ही बाहर निकलेगा, मतलब हमें सिंपली इन दोनों को सम करना है। तो भैया यही लॉजिक इधर लगा दो। हीट कौन सी डायरेक्शन में फ्लो करती है? हीट फ्लो करती है from higher temperature to low temperature. भैया हमारा ए और बी दोनों सेम टेम्परेचर पे मेंटेन्ड है और वो दोनों हाई पे है, हमारा सी लोअर टेम्परेचर पे है। तो याद रखना हमारा ए हीट को कुछ ना कुछ सप्लाई करेगा Q1, हमारा बी भी हीट को कुछ ना कुछ सप्लाई करेगा Q2, और यहाँ पे इस वाली वायर में कितनी हीट फ्लो करेगी Q1 plus Q2, जिसको मैं Q3 लिख रहा हूं। चेक करो क्लियर हुई ये चीजें?
Yes sir.
बस तो सोल्यूशन में ये सारी वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दो, आपका आंसर खत्म। भैया सोल्यूशन में आप क्या लिखोगे, Q1 plus Q2 is equals to Q3। Q1 की वैल्यू रख दो, Q1 की वैल्यू K, area same है, टेम्परेचर 90 से लेके T तक है, यहाँ पे टेम्परेचर कुछ भी अज्यूम कर लो फिलहाल T, into time divided by length L plus Q2 की वैल्यू सेम है, Ka 90 से लेके T तक, टाइम T और मैंने लेंथ L दी है। Q3 कितना हो जाएगा, Ka temperature T से लेके जीरो तक चेंज करा रहा हूं और हमारी लेंथ अभी भी L है। जो जो कॉमन आ रहा है काट दो, फाइनल एक ही वेरिएबल बचेगा कैपिटल T, तो कैपिटल T की वैल्यू फाइंड करके दे दो। यही क्वेश्चन था बस, find the value of capital T। और मेरे को बताओ कौन सा ऑप्शन करेक्ट आ रहा है।
So 45 degree.
नहीं गलत, सही से कैलकुलेट करो दोस्त। अगर आप नोटिस करो एक साइड टोटल कितने टेम्परेचर्स आ रहे हैं?
So sixty degree.
Very good Vishali.
Sixty degree sir.
हमारे पास यहाँ पे आ रहा है 180 eighty minus two T is equals to T, तो 180 eighty is equals to three T, तो टी की वैल्यू कितनी आ गई, 60 डिग्री सेल्सियस आ गई। तो हमारे पास ऑप्शन करेक्ट हो गया option C, 60 degree Celsius. Check कर लो पहला टाइप का कॉन्सेप्ट क्वेश्चन क्लियर है,
Yes sir.
Done. एक मिनट दो प्लीज। अरे यार ये क्या हो गया।
भैया बढ़ू नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
Yes.
Yes, sir.
Yes sir.
Yes, sir.
Done. देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बिल्कुल सिंपल ही लगेगा, इल-, सब कुछ इलेक्ट्रिसिटी से एक तरीके से रिलेट चल रहा है। भैया क्वेश्चन हमें गिवन है, ये हमारा एंड ए, इसको ले लो बी, ये हो गया सी, ये हो गया डी और ये एंड पॉइंट हो गया हमारे पास ई। ये स्टील की रॉड, ये भी स्टील की रॉड, ये भी स्टील की रॉड, लेकिन ये कॉपर की रॉड, ये कॉपर की रॉड और ये कॉपर की रॉड। हमने इस तरीके से एक अरेंजमेंट बनाया है। हमने लिखा भैया टेम्परेचर ए पे मेंटेन्ड है 125 डिग्री सेल्सियस और डी पे मेंटेन्ड है 0 डिग्री सेल्सियस। हमें सबकी थर्मल कंडक्टिविटी भी गिवन है, स्टील की हमें थर्मल कंडक्टिविटी गिवन है, हमें कॉपर की थर्मल कंडक्टिविटी गिवन है, कॉपर की थर्मल कंडक्टिविटी हमें गिवन है दैट इज 400 एसआई यूनिट्स में, मैं वो सब नहीं लिख रहा एसआई यूनिट्स में। और स्टील की थर्मल कंडक्टिविटी हमें गिवन है 50 अगेन इन एसआई यूनिट्स। चेक करो यहाँ तक कोई दिक्कत?
No sir.
क्वेश्चन ने बोला है सारी की सारी रॉड्स आइडेंटिकल है, सारी रॉड्स आइडेंटिकल है, मतलब सबकी लेंथ सेम है, सबकी लेंथ हमें गिवन है 10 सेंटीमीटर और सबका एरिया सेम गिवन है, एरिया हमें गिवन है 1 सेंटीमीटर स्क्वायर। क्वेश्चन ने क्या बोला है, find, find the amount of heat flowing per unit time from hot end to cold end. मतलब बेसिकली मेरे को किसकी वैल्यू फाइंड करनी है, हीट करंट की वैल्यू फाइंड करनी है, amount of heat flowing per unit time from point A to D, from A to D. आप मेरे को बस इसका कॉन्सेप्ट बता दो जो आपको समझ में आ रहा है, क्या कॉन्सेप्ट लगाएँगे इधर?
व्हीटस्टोन ब्रिज।
वेरी गुड भैया, व्हीटस्टोन ब्रिज। क्या सबको व्हीटस्टोन ब्रिज का कॉन्सेप्ट याद है या एक बार मेरे को बताना है?
Yes sir.
ये अरे यार, यस किसके लिए बोला है, याद है या बताने के लिए?
हाँ सर, याद है याद।
याद है, डन। तो भैया व्हीटस्टोन ब्रिज का बस इतनी सी सिंपल चीज कि अगर मैं इसको P ले रहा हूं, इसको Q ले रहा हूं, इसको R ले रहा हूं, इसको S ले रहा हूं, तो अगर कभी भी P by Q R by S के बराबर है तो हमेशा ये बीच वाली जो ब्रांच होती है वो क्या हो जाती है, कट हो जाती है, निग्लेक्ट हो जाती है। तो इधर भी वही कॉन्सेप्ट लगाओ and try to calculate the amount of heat.
क्या कहते हो साथ साथ स्टेप्स वो लिखें सॉल्व करें ताकि जल्दी सॉल्व हो जाए।
Yes sir.
चलो डन ताकि थोड़ा सा टाइम बच जाए और हम और भी क्वेश्चन कर सके। तो यार देखो, सबसे पहले ना इस क्वेश्चन में वैल्यूज़ मत रखना। वैल्यूज़ को लास्ट में रखना इस टाइप के क्वेश्चन में। पहले आप इसको सिंपल सिंपल कर लो। तो यार मुझे पता है इसको मैंने P consider किया, इसको Q, इसको R और इसको S। तो मुझे साफ़ पता है P by Q और R by S same आ रहा है। Because steel की thermal conductivity divided by steel same आएगा, वन हो जाएगा। कॉपर बाय कॉपर भी वन हो जाएगा। तो मतलब ये हमारा बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज बन जाएगा। तो मैं बीच वाली ब्रांच को क्या कर देता हूँ? बीच वाली ब्रांच को निग्लेक्ट कर देता हूँ। ये मैंने रिमूव कर दिया बीच वाली ब्रांच कि भाई बीच वाली ब्रांच कोई रोल प्ले नहीं करेगी। तो मेरे को बताओ ऊपर पी और आर किसमें हो गया? पहले पी और आर के लिए सॉल्व करो मतलब बी से लेकर डी तक सॉल्व करो। तो मेरे को बताओ पी और आर किसमें हो गया?
सी
और नीचे ये क्यू और एस किसमें हो गए?
C
series में। तो स्टील को है ना रेजिस्टेंस नाम दे दो कुछ ना कुछ आर वन तो इसका नाम भी आर वन इसका नाम भी आर वन कॉपर कॉपर को नाम अलग दे दो are to are to तो भैया ये हो जाएगा आर वन are to नीचे भी क्या हो जाएगा आर वन are to पहले मेरे को बताओ ऊपर वाली ब्रांच का रेजिस्टेंस कितना आएगा टोटल ऊपर वाली ब्रांच का बस। भैया दोनों ऐड हो जाएँगे ना।
yes.
R one plus R two series में है, नीचे वाली ब्रांच का रेजिस्टेंस भी कितना हो जाएगा? R one plus R two अब ये दोनों किसमें कनेक्टेड हैं? अब ये दोनों पैरेलल में कनेक्टेड हैं। यार प्लीज़ सब लोग एक बार चेक करके बता दो, सबको समझ में आ रहा है ये वाली चीज़ या नहीं?
Yes sir.
Done
Yes.
अब यार ये चीज़ इलेक्ट्रिसिटी में पढ़ रखी होगी। सपोज़ मैं कह रहा हूँ इधर एक रेजिस्टेंस है सिक्स ओम्स इधर एक रेजिस्टेंस है सिक्स ओम्स मतलब दो रेजिस्टेंस है और ये दोनों पैरेलल में है तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना आएगा?
थ्री।
वेरी गुड मतलब अगर हमारे पास मल्टीपल रेजिस्टेंस कनेक्टेड हो पैरेलल में और सबकी वैल्यू सेम हो तो एक रेजिस्टेंस की value low divided by number of resistance तो वैल्यू थ्री आ जाएगी। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं तीन रेजिस्टेंस कनेक्ट करता तो अब आपका आंसर क्या आता? एक रेजिस्टेंस की value divided by number of resistance तो टू ओम्स आता। तो सिमिलरली भैया सिमिलरली इधर आपके पास एक रेजिस्टेंस है R1 plus R two इधर भी एक रेजिस्टेंस है R1 plus R two मतलब दोनों रेजिस्टेंस सेम है और ये दोनों रेजिस्टेंस पैरेलल में है तो इनके लिए जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस are dash आएगा वो कितना लिखूं?
R one
Very good, R one plus R two divided by two. तो हमारे पास एक ये रेजिस्टेंस आ गया आर वन पॉइंट बी तक वाला, और एक रेजिस्टेंस आ गया मेरे पास बी से लेके डी तक का, जो है R one plus R two divided by two. अब मेरे को बताओ ये फाइनल कनेक्शन आपको किसमें दिखाई दे रहा है?
सीरीज।
तो बस यार हो गया क्वेश्चन यहीं पे ऑलमोस्ट खत्म।
C.
आर इक्विवेलेंट हो जाएगा हमारे पास R one plus R one plus R two divided by two. भैया आपने एलसीएम लिया तो ये हो जाएगा three R one plus R two divided by two. Please सब लोग यहाँ तक चेक कर लो, ऑलमोस्ट आपका बस एक स्टेप बचा, क्वेश्चन खत्म है। यहाँ तक कंप्लीट कर लो आप आराम से, कोई दिक्कत हो तो पूछते जाओ। किसी को किसी भी पॉइंट पे कुछ समझ में ना आ रहा हो तो प्लीज पूछ लेना। डन, वेरी गुड यार।
Done sir.
चलो तो लेट्स प्रोसीड। अब हमारा सिर्फ कैलकुलेट करना क्या रह गया, हीट करंट। भैया हीट करंट का फॉर्मूला हमने देखा डेल्टा टी बाय are होता है, I equals to V by R. तो यार हमारे पास डेल्टा टी कितना है, टेम्परेचर डिफरेंस 125 से लेके 0 तक, divided by R H. R H की वैल्यू कितनी है, three R one plus R two, और ऊपर चले गया टू। तो भैया लेट्स सिंप्लीफाई इट. ऊपर हो गया हमारे पास 250 डिवाइडेड बाय 3 ऑफ आर वन, तो थ्री आर वन की वैल्यू कितनी होगी भैया, length of steel divided by thermal conductivity of steel into area plus R two की वैल्यू, are to copper के लिए लिया था तो लेंथ ऑफ कॉपर, सबकी लेंथ सेम है, thermal conductivity of copper into area. तो यार प्लीज लेंथ की वैल्यू 10 सब्स्टिट्यूट कर दो जो मैंने दी है, एरिया की वैल्यू 1 सब्स्टिट्यूट कर दो, थर्मल कंडक्टिविटी की वैल्यू स्टील की 50, कॉपर की 400, सारी वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दो और हीट करंट की वैल्यू कैलकुलेट करके बताओ कितनी आ रही है। क्या अभी कैलकुलेट कर लोगे?
सर सें, सेंटीमीटर में डालते हैं।
सेंटीमीटर में ही डाल दो, रीजन क्योंकि ऊपर लेंथ सेंटीमीटर में, नीचे एरिया सेंटीमीटर स्क्वायर में, सेंटीमीटर उसमें टर्म्स में कट जाएगा।
सर पर एक तो बचेगा।
उसको आगे देखेंगे, कुछ सोचेंगे। वैसे देखा जाए तो कन्वर्ट करना पड़ता है, रीजन क्या है, क्योंकि मैंने इधर थर्मल कंडक्टिविटी आपको एसआई यूनिट में दी है, तो इसलिए आपको कन्वर्ट करना पड़ जाएगा। बाकी विदाउट कन्वर्ट करे भी चेक कर लो, आपका काफी हद तक वो हो जाएगा, दिक्कत नहीं आएगी सच।
भाई कोई डाउट तो नहीं है? कैलकुलेशन तो कर लोगे ना अपने आप?
Yes sir.
डन। कैलकुलेशन मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ, आंसर लिख रहा हूँ भाई, सब लोग आंसर बाद में वेरीफाई जरूर करना। आंसर आएगा फोर वॉट्स। हीट करंट है, हीट करंट मैंने बताया, इसका नाम भले ही हीट करंट है लेकिन एक्चुअल में हमने ये पावर कैलकुलेट करी है, तो इसलिए इसका एसआई यूनिट क्या होगा? वॉट्स। तो आंसर आना चाहिए फोर वॉट्स। कैलकुलेट आप चेक कर लेना। क्या मैं नेक्स्ट क्वेश्चन दे दूं अब?
Yes
चलो डन। तो कैलकुलेशन भैया आपके ऊपर ही छोड़िए, आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन को थोड़ा सा इंपॉर्टेंट मार्क कर लो, ये आपका प्योरली प्योरली एडवांस वाला क्वेश्चन है, प्योरली प्योरली एडवांस क्वेश्चन। भैया क्वेश्चन की भावना है, समझें। चलो डन। भैया समझो हमने क्या लिया है, ये हमने एक डिस्क ली है जिसका बीच वाला पोर्शन हॉलो है। हमने एनुलर डिस्क ली है। एनुलर डिस्क का मतलब समझते हो ना, जिसका बीच वाला पोर्शन खाली हो और इस डिस्क की कोई ना कोई थिकनेस हो। तो हमें गिवन है कि इनर रेडियस, इनर रेडियस क्या है, इनर रेडियस हमें गिवन है आर वन, और आउटर रेडियस क्या गिवन है हमें, आउटर रेडियस हमें गिवन है आर टू। भैया क्या सबको ये चीज समझ में आ रही है?
Yes.
Yes sir.
डन। हमारे पास जो ये डिस्क है इसकी ये मटेरियल की थर्मल कंडक्टिविटी हमें गिवन है कि थर्मल कंडक्टिविटी ले लो भैया के। अब भैया क्वेश्चन समझो, क्वेश्चन क्या कह रहा है कि मैंने इसके सेंटर पे एक इलेक्ट्रिक हीटर रख दिया है, इलेक्ट्रिक हीटर रख दिया है। तो भैया इस इलेक्ट्रिक हीटर से कुछ ना कुछ हीट एनर्जी होगी जो ट्रांसमिट करेगी from inner radius to outer radius. तो मेरा इनर वाले पार्ट का, इनर वाले पार्ट का टेम्परेचर ज्यादा होगा या कम होगा कंपेयर टू आउटर वाले पार्ट के?
आर वन का ज्यादा होगा।
बिल्कुल आर वन का ज्यादा होगा। तो सिंप्लीफिकेशन के लिए इसको लिख दो टी एच मतलब हायर टेम्परेचर, और इसको लिख दो टी एल मतलब लोअर टेम्परेचर। इस तरीके से मैंने इसको लिख दिया। भैया चेक करो क्या कैलकुलेट करना है, लिखो। ये हीटर है जिसकी पावर पी है, ये हीटर है जिसकी पावर पी है, फाइंड करना है, find the value of P, find the value of P, power की वैल्यू फाइंड करनी है। पहले एक बार अच्छे से चेक कर लो क्वेश्चन क्लियर है या नहीं।
भाई किसी ने कुछ नहीं बोला,
सर क्लियर है।
क्लियर है, डन। याद रखना पावर, अभी मैंने फिर से बोला, पावर का मतलब क्या है? हीट करंट। मतलब आपको किसकी वैल्यू निकालनी है? हीट करंट की वैल्यू निकालनी है। हीट करंट का फॉर्मूला बताओ। हीट करंट का फॉर्मूला अभी करा पिछले क्वेश्चन में, delta T by thermal resistance.
Yes.
तो डेल्टा टी तो मेरे को ऊपर पता ही है। भैया एक चीज और याद रखना, ये तो मैं शायद से आपको बहुत बार बोल चुका हूं, आपका आंसर उसी वेरिएबल्स में आना चाहिए जो क्वेश्चन में गिवन हो। क्वेश्चन में कौन कौन से वेरिएबल्स गिवन है? क्वेश्चन में आपको टी एच गिवन है, टी एल गिवन है, आर वन गिवन है, are to given है और के गिवन है। तो मतलब आपका फाइनल आंसर इन्हीं वेरिएबल्स में होना चाहिए। मतलब मेरी पी की कोई न्यूमेरिक वैल्यू नहीं आएगी, पी वेरिएबल के टर्म्स में आएगा। यहां तक वाली बात भी क्लियर है?
Yes sir.
Done.
Yes.
तो आओ सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। भैया डेल्टा टी, डेल्टा टी में दिमाग लगाना ही नहीं है, टेम्परेचर डिफरेंस तो हमें पता ही है, टी एच से लेके टी एल तक जा रहा है, हॉट एंड से लेके कोल्ड एंड तक। लेकिन अब हमें कैलकुलेट क्या करना है? थर्मल रेजिस्टेंस कैलकुलेट करना है, थर्मल रेजिस्टेंस। अब दूसरी चीज यार, अगर आप देखो अभी तक हम जो भी केस कर रहे थे वो क्या कर रहे थे, अभी हम जो भी केस कर रहे थे वो रॉड का केस कर रहे थे। जैसे अगर अब मैं पीछे दो एग्जाम्पल आपको नोटिस कराऊं, ये वाला मैंने किसका एग्जाम्पल कराया? रॉड का। ये वाला क्वेश्चन भी किस टाइप का कराया? रॉड का। रॉड के केस में हीट हमारी कैसे फ्लो कर रही है? रॉड के केस में हमारी हीट लीनियरली फ्लो कर रही है। अगर रॉड के केस में हमारी हीट लीनियरली फ्लो कर रही है तो ये हमारा किस टाइप का वो बन जाएगा कॉन्सेप्ट? ये यूनिफॉर्म का कॉन्सेप्ट बन जाएगा। क्या ये चीज भी क्लियर है? यूनिफॉर्म के केस में थर्मल रेजिस्टेंस तो आप डायरेक्टली लिख दोगे L divided by K A. लेकिन अब हमने बात करी है डिस्क की, तो जरा खुद सोचो, डिस्क अंदर वाला टेम्परेचर हाई है तो इससे जो हमारी हीट निकलेगी वो अब कुछ इस तरीके से फ्लो करेगी, from hot end to cold end, इस तरीके से फ्लो कर रही है। तो आप मेरे को ये बताओ, क्या अब ये लीनियरली फ्लो कर रही है? इलेक्ट्रिक फील्ड की तरह रिलेट करो, ये इलेक्ट्रिक फील्ड यूनिफॉर्म है या नॉन यूनिफॉर्म है?
Non uniform.
भैया ये रेडियली वेरी कर रही है। अगर कोई चीज रेडियली वेरी कर रही है, लीनियर नहीं, रेडियली, तो मतलब ये नॉन यूनिफॉर्म है। तो अगर ये नॉन यूनिफॉर्म है तो मैंने आपको बताया आपको क्या यूज करना है, इंटीग्रेशन का कॉन्सेप्ट यूज करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, थर्मल रेजिस्टेंस निकालेंगे इस केस में। चेक करो, यहां तक कोई डाउट हो तो पूछो।
सर ये यूनिफॉर्म क्यों नहीं है?
चलो डन। एरी एक चीज देखो, यूनिफॉर्म क्यों नहीं है? इलेक्ट्रिक फील्ड का याद करो एरी, what is the electric field due to a point charge?
K Q
K Q by R square. मतलब हमारी electric field inversely proportional to R square है। हमारी electric field inversely proportional to R है, तो इस केस में मुझे पता है कि ये स्फेरिकली वेरी करती है और ये इलेक्ट्रिक फील्ड डिस्टेंस पे डिपेंड कर रही है, तो इसलिए ये नॉन यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड कहलाई जाती है। चीजें डन?
Yes sir.
Done. अब हैरी आप एक चीज समझो, इस कॉन्सेप्ट को एक चीज समझो, अभी तक हम क्या कर रहे थे, अभी तक मैं ये आपकी रॉड कंसीडर कर रहा था। रॉड की यहाँ पे, यहाँ पे लेंथ होगी जीरो, लेकिन यहाँ पे पहुंचते पहुंचते लेंथ कितनी हो जाएगी, total length, that is L. Harry पहले यहाँ तक चेक करो, यहाँ तक भी कोई डाउट?
No sir.
लेकिन Heat Transfer हमारी इस एंड ए से एंड बी तक कर रही है ना, जब हमारी हीट एंड ए से एंड बी तक कर रही है तो क्या हमारा जो ये क्रॉस सेक्शन एरिया है, याद रखो रेजिस्टेंस के अंदर जो ये फॉर्मूला होता है, और जैसे रो एल बाय ए या फिर आप लिख रहे हो एल बाय के ए, ये एरिया कौन सा एरिया होता है, क्रॉस सेक्शन एरिया, मतलब जिससे हीट परपेंडिकुलर फ्लो कर रही होगी। तो मुझे बताओ ये एरिया कांस्टेंट है इस रॉड के केस में या चेंज हो रहा है?
Sir.
Constant.
Constant है, तो एरी इसलिए ये यूनिफॉर्म हो गया। लेकिन जब आप एक स्फेयर ले रहे हो, स्फेयर, तो आपने इस पॉइंट से स्टार्ट किया, इस पॉइंट से आप ऊपर बढ़ते जा रहे हो, तो जब आप इस पॉइंट से ऊपर बढ़ते जा रहे हो तो रेडियस की वैल्यू इंक्रीज होते जा रही है या डिक्रीज होते जा रही है या कांस्टेंट है?
Increase.
Very good. तो अगर रेडियस की वैल्यू इंक्रीज करती जा रही है तो लेंथ तो चलो मान लिया सेम है, लेकिन अब की बार क्या आपका एरिया कांस्टेंट है या वेरिएबल है?
Very
variable है। तो अगर एरिया वेरिएबल है तो अब आप खुद बताओ कि ये हमारी यूनिफॉर्म ट्रांसफर करेगी हीट या नॉन यूनिफॉर्म करेगी?
no no.
एरी कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया?
Yes.
चलो डन। तो भैया देख लो यहाँ पे अब हम थर्मल रेजिस्टेंस निकालेंगे और थर्मल रेजिस्टेंस हमें इंटीग्रेशन की हेल्प से निकालना है। तो अगर यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है तो मेरे को बता दो, मैं आगे बढ़ता हूँ।
Done sir.
Done. तो चलो इसको इरेज कर रहा हूँ। अब मैं आपको इसकी थर्मल रेजिस्टेंस कैलकुलेट करना समझाता हूँ, थर्मल रेजिस्टेंस कैसे कैलकुलेट करोगे। तो यार हमने क्या किया भैया, कॉन्सेप्ट देख लेना फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूँ, डिफिकल्ट लगे कहीं पे भी कुछ चीजें समझ में ना आ रही हो तो रिपीट कर लेंगे। यार मैंने सेंटर से किसी एक पर्टिकुलर डिस्टेंस ले लिया, सेंटर से किसी एक पर्टिकुलर डिस्टेंस एक्स पे मैंने एक रिंग ले ली, क्योंकि ये आपने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में पढ़ रखा होगा, ग्रेविटी चैप्टर में पढ़ रखा होगा। डिस्क, डिस्क के लिए एलिमेंट्री पार्ट, अ, मैंने रिस्क लिख दिया भैया, डिस्क, डिस्क को हमें तोड़ना पड़ेगा छोटे-छोटे सेगमेंट्स में, उसको हम कहते हैं एलिमेंट्री पार्ट्स। तो डिस्क के लिए एलिमेंट्री पार्ट्स क्या होता है?
Ring.
Very good भैया मेरे को ऐसा लगा सबको ये बात नहीं पता है, क्या रिपीट करनी है क्या?
No sir.
यार प्लीज थोड़ा सा कॉन्फिडेंस से बोलो भैया, क्या ये चीज
No sir.
No sir.
Repeat करनी है? बढ़िया।
No.
कि अगर मैं बहुत सारे रिंग को ज्वाइन करते जाऊंगा तो वो अपने आप एक डिस्क बन जाएगी। तो मैंने एक्स सेंटर से एक्स डिस्टेंस पे एक रिंग ले ली है और इस रिंग को ही कोई ना कोई थिकनेस अज्यूम करूंगा। ये मैंने एक रिंग ले ली और इस रिंग की मैं कोई ना कोई थिकनेस लूंगा। अगर ये रिंग मैंने एक्स डिस्टेंस पे ली है, अगर ये रिंग मैंने एक्स डिस्टेंस पे ली है तो इस रिंग की ये थिकनेस कितनी होगी?
D X.
Very good, क्योंकि एक्स के अंदर ही तो थोड़ा सा चेंज लेके आया है, तो dx। तो चलो यहाँ पे आप लिखोगे dr, छोटा सा रेजिस्टेंस। छोटा सा रेजिस्टेंस आप कैसे कैलकुलेट करोगे बताओ? लेंथ कितनी लिखूं मैं भैया? लेंथ हो जाएगी dx divided by thermal conductivity into इस रिंग का एरिया। बताओ इस रिंग का एरिया कितना होगा? इस रिंग का एरिया होगा सरकमफ्रेंस, सरकमफ्रेंस होगा two pi x into thickness. Thickness कितनी लिखूंगा? सॉरी मैंने उल्टा कर दिया क्या यार? एक मिनट मेरे को रुकना, मैंने शायद से क्वेश्चन में कुछ एक चीज गलत कर दी है, एक मिनट रुक जाओ। अ, एक मिनट मेरे को क्वेश्चन एक बार पढ़ने दो। यस, मैंने क्वेश्चन में गलती कर दी है भैया, याद रखो ये क्वेश्चन हमें कॉन्सेंट्रिक शेल्स गिवन है, कॉन्सेंट्रिक शेल्स। तो अगर ये कॉन्सेंट्रिक शेल्स गिवन है तो देख लो थोड़ा सा चेंजेस हो जाएगा। D R is equals to, इसकी लेंथ कितनी हो जाएगी? D x divided by K. मेरे को बताओ स्फेरिकल शेल का एरिया कितना होता है? What is the formula for a sphere?
Four by three pi
Four pi r square. तो इधर हो जाएगा four pi x square. Please सब लोग चेक कर लो, कोई डाउट है तो पूछ लो यहाँ पे, मैं यहाँ पे इसको चेंज कर देता हूं। शेल के लिए हमारा एलिमेंट्री पार्ट भी शेल ही होता है। यार किसी ने कुछ बोला नहीं, कोई डाउट है क्या? पूछो प्लीज।
Done sir.
चलो तो यार एक बात बताओ, अगर मेरे को टोटल रेजिस्टेंस निकालना है तो इसको क्या करना पड़ेगा? इंटीग्रेट। तो यहाँ पे इंटीग्रेट कर दो, लेकिन मेरे को x की वैल्यू रखनी है तो मेरे को बताओ x की वैल्यू कहां से लेके कहां तक चेंज होगी? X की वैल्यू कहां से लेके कहां तक चेंज होगी?
R one से R two.
भैया मेरी हीट ट्रांसफर होना शुरू करेगी R1 से, और R1 से ट्रांसफर होती होती कहां तक जाएगी? R2 तक।
R two.
तो यार आप जेई वाले बच्चे हो भैया, मैथ्स वाले बच्चे हो, इसको इंटीग्रेट करो। आप मेरे को टोटल थर्मल रेजिस्टेंस बताओ कितना आ रहा है। एक बार आपके पास टोटल थर्मल रेजिस्टेंस आ गया, इसकी वैल्यू यहाँ डिनोमिनेटर में सब्स्टिट्यूट कर देना, आपका क्वेश्चन वहीं खत्म। चलो कंप्लीट करो और मेरे को फाइनल आंसर बताओ। आप सब लोग ही करोगे, इसमें मैं कोई हेल्प नहीं करूंगा।
और कोई अगर ऐसा बच्चा है जो कह रहा है कि इंटीग्रेशन नहीं आती तो प्लीज़ वो भी बता देना, शर्माने वाली बात कोई नहीं है, फिर इंटीग्रेशन भी थोड़ा थोड़ा बता देंगे। ये तो वैसे आपको रटा ही होगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में बहुत बार किया है। वन बाय एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन कितना होता है?
Minus one upon
Minus x
Very good, minus one upon x. लेकिन मैं इसका नेगेटिव साइन हटाना चाहता हूँ, तो इसका नेगेटिव साइन हटाने के लिए मैं क्या कर दूँगा, लिमिट्स इंटरचेंज कर दूँगा। तो लिमिट्स मैं अब R1 से R2 की जगह R2 से R1 कर रहा हूँ। तो भैया भावनाओं को समझ जाना, जब आप लिमिट्स इंटरचेंज करोगे तो ये वैल्यू किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, पॉजिटिव में।
Yes.
चलो सॉल्व आप करो अब खुद से, and I am waiting for the answer.
one by four pi K R की value one by four pi K one upon R one minus one upon R.
भाई वेरी गुड हैरी, बहुत सही। तो यार थर्मल रेजिस्टेंस की वैल्यू आ रही है हमारे पास, सब लोग चेक करना। वन बाय फोर पाई के तो कांस्टेंट ही है, वन बाय एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन करा तो वन बाय एक्स आया, लिमिट्स इंटरचेंज कर दी है, अब are to lower limit बन गई, आर वन अपर लिमिट बन गई, तो हमारे पास आ जाएगा one by upper limit minus one by lower limit, इस तरीके से। सब लोग चेक कर लो सबका आंसर यही आ रहा है या नहीं आ रहा है।
Yes sir.
जिसका मन करे वो अंदर एलसीएम ले सकता है, बाकी मैं सजेस्ट यही कर रहा हूँ एलसीएम अभी मत लो, ऑप्शन पे डिपेंड करेगा कि ऑप्शन में एलसीएम लेके आंसर दिया हुआ या विदाउट एलसीएम। तो यार आपके पास थर्मल रेजिस्टेंस आ गया है, थर्मल रेजिस्टेंस की वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दो पीछे फॉर्मूले में और आपका क्वेश्चन खत्म कर दो। यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर दो वैल्यू को, तो हमारे पास आ जाएगा T H minus T L into one by four pi K था तो फोर पाई के ऊपर चले गया। थर्मल रेजिस्टेंस की वैल्यू कितनी थी, थर्मल रेजिस्टेंस की वैल्यू थी हमारे पास और R one by R two इस तरीके से, तो यहाँ पे हो जाएगा ये one by R one minus one by R two. भैया जितना आपका सिंप्लीफाई करने का मन करे उतना सिंप्लीफाई कर देना।
Done sir.
Done, बहुत बढ़िया। बढ़ चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
Yes sir.
चलो लास्ट क्वेश्चन।
भैया ध्यान देना, लास्ट क्वेश्चन। लास्ट क्वेश्चन क्या गिवन है हमें कि यार हमने एक रॉड ली है। भैया क्वेश्चन समझ लो, सिंपल क्वेश्चन है ये तो आप सॉल्व कर दोगे फटाफट। हमने एक रॉड ली है, रॉड का एक एंड मैंने आइस में रख दिया which is at zero degree Celsius, इस एंड को ए मान लेते हैं, और जो दूसरा एंड बी है इसको वाटर में इमर्स कर दिया है, और वाटर कितने टेम्परेचर पे है, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे। क्वेश्चन लिखो भाई, write the question please. At what point along the length of the rod, at what point along the length of the rod a temperature of 200 degree Celsius should be maintained. But repeat, at what point along the length of the rod a temperature of 200 degree Celsius should be maintained such that, such that amount of ice melted, such that amount of ice melted should be equals to amount of steam produced, amount of steam produced. तो एक बार लास्ट बार क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूं, चेक करो। At what point along the length of the rod we should maintain a temperature of 200 degree Celsius such that amount of ice melt, मतलब यहाँ पे जितनी आइस मेल्ट हो रही है उतना ही यहाँ पे स्टीम प्रोड्यूस होना चाहिए। मतलब अल्टीमेटली मेरे को मास ऑफ आइस और मास ऑफ स्टीम कितना गिवन है, सेम गिवन है। क्वेश्चन में और फर्दर इंफॉर्मेशन गिवन है, एल एफ की वैल्यू 80 कैलोरीज पर ग्राम और एल वी की value that is 540 calories per gram. सब लोग चेक करो क्वेश्चन क्लियर है या नहीं।
Yes sir.
Done. अब देखो मैं क्वेश्चन बस एक्सप्लेन कर रहा हूँ, कैलकुलेट तो आप ही करोगे। यार अगर मैंने यहाँ पे टेम्परेचर 200 डिग्री सेल्सियस मेंटेन किया है, आप किसी एक एंड से इस डिस्टेंस को मान लो एक्स, तो सपोज इस डिस्टेंस से एंड ए बी से मैंने इसको मान लिया एक्स, तो मेरे को बताओ दूसरे एंड से ये डिस्टेंस कितना बचा, 1.5 माइनस एक्स। मेरे को किसकी वैल्यू निकालनी है, एक्स की वैल्यू निकालनी है। अगर मैंने यहाँ पे टेम्परेचर 200 मेंटेन किया है तो हमें पता है Heat Transfer करेगी कंडक्शन के थ्रू, क्योंकि रॉड के अंदर ही हो रहा है। कंडक्शन के थ्रू यहाँ पे Heat Transfer करेगी Q1 और यहाँ पे Heat Transfer करेगी Q2। भाई दोनों साइड हीट क्यों ट्रांसफर करेगी, क्योंकि हीट हमेशा हॉट एंड से कहाँ ट्रांसफर करती है, कोल्ड एंड पे। तो मेरे तो दोनों एंड कोल्ड ही हैं 200 के मुकाबले, तो हमारी हीट दोनों साइड फ्लो करेगी। तो भैया इतना मैंने हिंट दे दिया, आपको पता है हीट हमारी जो आइस है वो कांस्टेंट टेम्परेचर पे मेंटेन, अ, फ्लो, अ, मेल्ट करती है, तो कौन सा फॉर्मूला यूज करते हैं, Q equals to L M M L F. और हमारा जो स्टीम कन्वर्ट होती है वो भी कांस्टेंट टेम्परेचर पे होती है, और उसके लिए फॉर्मूला यूज करते हैं Q equals to M L V। बस इतना हिंट दे दिया, ट्राई टू सॉल्व।
चलो तो साथ साथ कैलकुलेट करते हैं। सबसे पहले आप मेरे को ये बताओ, आइस को मेल्ट करने के लिए कितनी हीट चाहिए? भैया आइस को मेल्ट करने के लिए Q equals to M L F heat चाहिए। और ये हीट सप्लाई कौन कर रहा है? भैया ये हीट हमारी रॉड सप्लाई कर रही है with the help of conduction. तो यहाँ पे फॉर्मूला लिख दो कंडक्शन का, K A into temperature difference. Temperature difference कितना आ रहा है? 200 से 0 डिग्री सेल्सियस तक, कुछ ना कुछ time T divided by length. Length कितनी लिखूंगा मैं यहाँ पे भैया? 1.5 माइनस एक्स। चेक करो इक्वेशन 1 में कोई doubt?
No sir.
For steam, भैया स्टीम को प्रोड्यूस करने के लिए कितनी हीट चाहिए? एम एल वी। और ये हीट भी कहां से मिल रही है वाटर को? कंडक्शन के थ्रू ही मिल रही है। तो ये हो जाएगा के ए टेम्परेचर का डिफरेंस that is 200 से लेके 100 तक का, time T divided by length कितनी हो जाएगी अब की बार? लेंथ की वैल्यू हो जाएगी एक्स। इक्वेशन 2। यार बहुत सिंपल है अब। आ, नहीं काव्य आंसर सही नहीं आ रहा यार, सिंपल है।
सर वाटर की तरफ मैंने टेम्परेचर डिफरेंस 200 लिख दी।
कितना रिपीट करो?
वाटर की तरफ से मैंने टेम्परेचर डिफरेंस 200 ही लिख दिया, इसलिए गलत आ।
अच्छा ठीक है, ठीक है। कौशिक मानसी आंसर सही नहीं आ रहा यार। अब इन दोनों इक्वेशंस को डिवाइड कर दो। डिवाइड क्यों कर रहे हैं? बेनिफिट है। मास मास कट गया, के ए के ए कट गया क्योंकि एरिया सेम चल रहा है, टाइम टाइम कट गया। भैया अब इक्वेशन को सॉल्व कर लो, आपके पास आंसर आ जाएगा। तो हमारे पास बचा L F by L V, सबकी वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है, is equals to temperature difference 200 divided by X.
200 divided by 1.5 minus x whole divided by 200 minus 100, तो 100 हो गया divided by x. L F की वैल्यू और एल वी की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है, try to solve. Hemant answer सही नहीं आ रहा। संगम तुम्हारा आंसर भैया बिल्कुल सही। एल एफ की वैल्यू कितनी गिवन थी? 80 divided by 540 is equals to, ये कट गया कट गया, तो ये हमारे पास ऊपर आएगा 2, 2 इंटू एक्स डिवाइडेड बाय, इसको डायरेक्टली टू एक्स लिख देता हूँ, डिवाइडेड बाय 1.5 माइनस एक्स। चलो भैया क्रॉस मल्टीप्लाई करो, सॉल्व करो और एक्स की वैल्यू बताओ कितनी आ रही है। That is the last question था। अ, नहीं काव्य अभी भी आंसर सही नहीं आ रहा यार। काव्य तुमने एक्स कहाँ से लिया है? एंड ए से आइस वाले से लिया है या वाटर वाले से लिया है?
सर अब जो आपने क्वेश्चन बताया उसी को करता था सॉल्व।
क्या दोबारा दोबारा?
अब जो आपने क्वेश्चन लिखी उसी को ही करता था मैं सॉल्व, मतलब जो मैंने पहले किया उसको आंसर किया।
अच्छा पता नहीं यार आंसर डिफरेंट क्यों आ रहा है। कौशिक तुम्हारा आ रहा है सिक्स बाय, अच्छा काव्य तुम्हारा आंसर भी सेम आ रहा है, ठीक है ठीक है मेरी गलती, ठीक है। सिक्स बाई फिफ्टी एट आ रहा है, मैंने पूरा सॉल्व नहीं किया इसको भाई, बिल्कुल सही आंसर आएगा सिक्स बाई फिफ्टी एट। इसको सॉल्व करोगे तो आंसर चेक करो आना चाहिए सिक्स बाई फिफ्टी एट। मैंने मीटर्स में दी थी वैल्यू, मीटर्स में दी थी तो ये मीटर में आंसर आएगा। चेक कर लो, अब कोई डाउट तो नहीं है, सबका answer six by fifty eight आ रहा है।
Yes sir.
Yes sir.
चलो डन, दैट्स इट भैया। तो हमारा थर्मल कंडक्टिविटी वाला टॉपिक खत्म हो चुका है, इसके क्वेश्चंस कुछ एक आधे प्रैक्टिस जरूर कर लेना। नेक्स्ट क्लास में हम स्टार्ट करेंगे रेडिएशन।
Yes sir.
चलो डन डन डन। तो भैया टाटाज, बाय बाय, टेक केयर और enjoy.
Thank you.
Thank
Thank you sir.
Thank you sir, भाई थैंक you भाई, thank you, thank you so much.